इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Zoram HT 2.5 टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल हाइपटेंशन यानि की हाइब ब्लड प्रेश के इलाज के लिए किया जाता है. यह दो दवाओं से मिलकर बनी है जो उस समय ब्लड प्रेश को काबू करने में मदद करती है जब किसी एक दवा का असर नहीं हो रहा होता है. यह भविश्य के किसी भी हौट अटैक और स्ट्रोक की संभावना को कम करने में मदद करता है. जोरे में एच्टी 2.5 टैबलेट को भूजन के साथ या बिना भूजन के और रात में बार-बार पेशाप करने से बचने के लिए हो सके तो सुभा लिया जाता है. डॉक्टर इसे जब तक लेने की सलाह देते हैं तब तक इसे लेते रहें. भले ही आपको ठीक लगे, तो भी इस दवा को अपने आपसे बंद न करें क्यूंकि उच्च ब्लड प्रेश के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं. अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती बिगड़ सकती है. नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रखना, अपने वजन को कम करना और स्वस्थ डाइट खाना आपके ब्लड प्रेश को नियंत्रित करने में भी मदद करेगा. इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें. मिचली आना, अपच, स्वाद में बदलाव और डाइरिया यानि की दस्थ इस दवा के कुछ आम साइड एफेक्ट हैं. अगर इन में से कोई भी आपको परेशान करता है या अधिक बिगड़ जाता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें. अपने डॉक्टर को खांसी या गले में जलन के बारे में बता दें जो दूर नहीं हो रहा है. मांस्पेशियों में कमजोरी, सुखे मुहों और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं. चक्कर आना लो ब्लड प्रेश के कारण हो सकता है लेकिन यह समय के साथ ठीक हो जाता है. इसे लेने से पहले, अगर आपको लिवर या किड्नी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए. अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल हाई ब्लड प्रेशा या हिरदै के इलाज के लिए किया जाता है. आपको अपना ब्लड प्रेशक, किड्नी फंक्शन और सॉल्ट का स्तर जैसे पोटेशियम को नियमित रूप से चेक करना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह दवा ठीक से काम कर रही है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.